जिला पंचायत अध्यक्ष के लिए कल वोटे आरेल्डी और बिजेपी के लिए सम्मान की लडाई क्यू बनी बागपत्ती बिजेपी और आरेल्डी में क्यू छिड़ी जिला पंचायत अध्यक्ष के पद्र के चुनाओं में फतर के लिए बागपत जंग का मैदान बनता जा रहा है दल बदल परजी परचा वाकसी के बाद शेह मात का खेल खेले जाने पर आरेल्डी और बिजेपी ने सीट को प्रतिष्ठा का प्रश्ण बना लिया है जिहां यहां तीन जुलाई को बिजेपी और आरेल्डी में सीधा मुकाबला होगा बिजेपी प्रत्याशी, बवली और RLD प्रत्याशी, ममता में से कौन जला पंचायट की अध्यक्ष की कुरसी पर बैढ़ेंगी? इस पर सभी की नजर है बागपन की सियासत फिल्हाल गर्माई हुई है जला पंचायत अध्यक्ष के पद पर नामंकन से लेकर नामंकन वाक्सी तक RLD बीजेपी के प्रत्याशियों और समर्थ्रकों के बीच घम असान चल रहा है जला पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी यानिसुचिप जाती की महिला के लिए आरख्षित है बीजेपी ने समाजवादी पार्टी की सदसे बबली को पार्टी में शामल कर अध्यक्ष का कैंडिडेट घोशित किया था RLD ने ममता को कैंडिडेट बनाया था लेकिन नामंकन वाले दिन RLD की ममता ने बागपत के सांसद के सामने बीजेपी जोइन करनी थी RLD ने पलटवार करते हुए ममता को फिर अपने साथ लाकर अध्यक्ष का परचा भरवा दिया इसके बाग मंगलवार को वापसी के दिन किसी फरजी ममता ने RLD कैंडिडेट ममता का नामंकन वापस ले लिया हलाकि RLD ने लड़ाई लड़कर परचा वैद घोशत करा दिया था अब 3 जुलाई को वोटिंग होगी और उसे दिन काउंटिंग भी होगी बागपत में जिला पंचायत के 20 सदस्य है नामंकर और नामी वापसी के दन ड्रामा होने से सतर RLD को शक है कि वोटिंग के दिन भी गड़बड़ी हो सकती है इसलिए RLD ने दूसरे जिलों के पार्टी मेताओं और वर्करों से ज़ादा से ज़ादात में 3 जुलाई को बागपत पहुँचने का आवान किया है मेरिट RLD के जिला ध्यक्ष मतलूप गौड ने पार्टी हाई कमान के दिशा नर्देश का हवाला देते हुए कहा कि 3 जुलाई को मेरिट से बड़ी तादात में वर्कर बागपत पहुँचे ताकि जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाओ को निश्पक्ष कराने के लिए सरकार पर दबाव बनाया जा सके हाला कि कूफिया विभाग इसकी भनक लगते ही सक्रिय हो गया है सूत्रों के मुथाबिक उसने 3 जुलाई को टकराओ की आशनक जताई है जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए मतदान के लिए निर्वाचन आयोग ने मतदाताओं के लिए मतदाता पहचान पत्र के 15 विकल्प जारे किये है इसके साथ जिला पंचायत सदस्यों को मतदान के लिए अपने साथ निर्वाचन का मूल प्रमाण पत्र लाना अनिवारे होगा मतदान और मतगर्णा परिशन में मुबाइल प्रती बंधत रहेगा सुबा 11 बजे से 2-3 बजे तर मतदान होगा चामली में जिला पंचायत अध्यक्षपद के लिए बीजेपी की मधु गुर्जर और गटवन्धन प्रत्याशी अंजली देवी के वीच कांटे का मुकावला है केवल इनी दो ही प्रत्याशी उन्हें नामंकन कराया है संक्या के आधाल पर देखे तो हार जीत का फैसला निर्दलिये और SDFIA सदस्यों के हाथों में है 2-2 सदस्यों को विजे मिली है 5 निर्दलिये उम्मीदवार भी चुनाव जीते है निर्दलिये और SDFIA के सदस्य किस के साथ है ? इसका फैसला 3 जुलाइक होगा 19 सदस्यों वाली जिला पंचायद में अध्यक्ष पद पर जीत उसी प्रत्याशी की होगी, जिसके पास कम से कम 10 सदस्यों के समर्थन होगी शामली जिला पंचायद अध्यक्ष पद अनसूचीत महिला के लिए आरुचछत है बीजेपी के समर्थन से महद 4 सदस्य जीत खराएं है वहीं R&D के 5 और SP के 2 सदस्यों के साथ विपक्ष का पढ़ड़ा बीजेपी के तुलना में भारी नगर आ रहा है बाद में एक निर्दली बबली ने R&D का दामन ठाम लिया जिला निर्वाचन अधिकारी और DM जसजीत कौर ने बताया कि 3 जुलाई को शामली का लेक्टरेट में जिला पंचायत सदस्यों की ओर से मत्तान किया जाएगा जो जिला पंचायत अध्यक्ष चुने जाएंगे 3 जुलाई को ही जिला पंचायत अध्यक्ष की गोश्च ना कर दी जाएगी इस रिपोर्ट में खिलार के लिए इतना है आने राजिने की खबर से जुड़े हने के लिए आप देखते रहें ये राजिने की दरबार में लिए